Welcome my channel. मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको दिल्ली के दस पर्यटन स्थलों के बारे में जानकारी दूँगा। आप अगर दिल्ली आने का प्लान कर रहे हैं तो मेरी इस वीडियो को अवश्य देखें। उसके बाद दिल्ली में कहाँ कहाँ कैसे कैसे जाना है, इस संबंध में अपना डिसीज़न लें। तो हमारे दस पर्यटन स्थलों में आप देखेंगे तो नंबर एक पर है हमारा लाल किला। लाल किला इसका निर्माण शाहजहाँ ने करवाया था, मुग़ल बादशाह ने। ये पूरा बलुआ पत्थर से बना हुआ है, बहुत सुंदर भव्य इमारत है, लगभग दो किलोमीटर क्षेत्र के अंदर है। अठारह सत्तावन में ब्रिटिश सेना ने इसे अपना हेडक्वार्टर बनाया और सन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद दिल्ली के आज़ादी का प्रतीक ये माना जाता है और भारत के प्रधानमंत्री प्रत्येक वर्ष पंद्रह अगस्त को यहाँ से झंडा लहराते हैं, जैसे अब लहरता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, और पूरे देश को संबोधित करते हैं। और ये हमारे आज़ादी और हमारे देश की शान का प्रतीक है। नंबर दो पर हम लें तो नंबर दो पर है हमारा कुतुब मीनार। कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, परंतु इसका पूरा होने से पहले ही कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई और इसको पूरा इल्तुतमिश ने करवाया था। इसकी नक्काशी अति सुंदर है देखने में, देखिए आप। और इसके आँगन में एक खम्भा लगा हुआ है जो चंद्रगुप्त मौर्यकालीन बताया जाता है। तब से अब तलक सैकड़ों वर्षों में इस पर अभी तलक कोई जंग नहीं लगी है, एक शोध का विषय। दूसरा, आप इसमें पीछे से हाथ पकड़ेंगे, जैसे चीना कम चीनी कम अमिताभ बच्चन की फ़िल्म में दिखाया गया है। अगर आप दोनों हाथ से पकड़ लेते हैं पीछे से तो बड़ा सुंदर और आपके भविष्य के लिए बहुत सुंदर अच्छा माना जाता है ये। इसके बाद अगर हम नंबर तीन की बात करें तो नंबर तीन पर है हमारा हुमायूं टॉम, यानी कि हुमायूं का मकबरा। इसको उसकी बीवी ने बनवाया था। ये लाल पत्थर से बनी हुई सबसे बड़ी इमारत, सबसे इस इमारत में सबसे ज़्यादा लाल पत्थर का इस्तेमाल किया गया, बलुआ पत्थर का। और इसको बनाते हुए लगभग सारी नक्काशी और चीज़ों का ध्यान ताजमहल की तरह बनाया गया है, जैसे आप देख रहे हो। ताजमहल में संगमरमर और इसमें बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया है, बहुत ही भव्य और सुंदर इमारत। इसके बाद नंबर चार पर अगर आप आएँगे तो चार पर है हमारा लोटस टेंपल। यहाँ पर बड़ी शांति से जा कर के सब प्रार्थना करते हैं और लगभग ये सभी धर्मों का लोग यहाँ पे आते हैं, चाहे वो हिंदू हो, जैन हो, बौद्ध हो, मुसलमान हो, सब लोग आकर के यहाँ पे बैठते हैं, प्रार्थना करते हैं। बहुत ही सुंदर और देखने दिखाने लायक जगह है। और अगर ये हम नंबर पाँच की बात करें तो नंबर पाँच पर है हमारा क्या है सोचो, यह है हमारा लोधी गार्डन। ये इंग्लिश टाइम में बनाया गया था, बड़ा अच्छा पार्क है, यहाँ टिकट नहीं लगती है, फ्री में आप घूम सकते हो, बड़ी शांति प्रिय जगह है। और इस पूरे में जा कर के बड़ी शांति मिलती है और आप अपने परिवार के साथ आसानी से यहाँ घूम सकते हैं। लोधी गार्डन खान मार्केट के पास है, थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो इसके बाद नंबर छः पर हम पहुँचते हैं यहाँ पे। तो नंबर छः पर अंदाज़ा लगाओ क्या है, बताइए बताइए। तो नंबर छः पर है हमारा अक्षरधाम मंदिर, जो भारत के अंदर देखें तो दिल्ली का सबसे बड़ा मंदिर भारत का, और ये जमुना नदी के किनारे बनाया गया है, बड़ा सुंदर है। शाम को यहाँ ले, लेजर शो होता है, जो मनुष्य के जन्म से लेकर मृत्यु तक की पूरी व्यथा उसमें सुनाई जाती है, दिखाई जाती है सॉरी। और आप देखेंगे वो लाइट और पानी का पूरा बहुत ही अद्भुत संगम है और आपका बड़ा मन लगेगा। शाम को सोमवार को बंद रहता है, ध्यान रखना इस चीज़ को। इसके अलावा नंबर सात पर है हमारा इंडिया गेट। इस पर लगभग तेरह हज़ार शहीदों के नाम लिखे हुए हैं। ये प्रथम विश्व युद्ध के जो सैनिक हैं उनकी याद में बनाया गया था। यहाँ हर हर वक्त अमर जवान ज्योति जलती है और छब्बीस जनवरी की परेड यहीं तक आती है और अपने जवानों को ज़रूर श्रद्धांजलि राष्ट्रपति प्रदान करते हैं। बहुत ही सुंदर अति मोहक जगह है हमारी ये, और बीच बीच दिल्ली के अंदर है और इसे आप देख करके बड़े प्रसन्न होंगे। इसके सामने चिड़ियाघर भी है जिसमें बच्चों को आप विभिन्न प्रकार के जानवरों के दर्शन भी करवा सकते हैं। इससे बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पर है। चिल्ड्रन पार्क भी है बच्चों के लिए यहीं पे और दिल्ली की एक अच्छी इमारतों में माना जाता है। नंबर आठ, अगर नंबर आठ की बात करें तो बताइए कहाँ होगा, सोचिए। नंबर आठ, नंबर आठ पर है चांदनी चौक। ये लाल किले के ठीक सामने है। लाल किला घूमिए, उसके बाद सामने जाइए। ये औरतों के लिए बहुत मशहूर जगह है, औरतें बहुत प्यार से आती हैं यहाँ पर, क्योंकि श्रृंगार की जगह वस्तुएं बहुत मिलती हैं। गली पराठे वाली खाने पीने के लिए बड़ी मशहूर है और बहुत ही हल्दीराम इत्यादि हलवाई सब यहीं हैं। शीशगंज गुरुद्वारा भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा। नंबर नौ पर अगर हम बात करें तो नंबर नौ पर है तुलका तुगलकाबाद फोर्ट, तुगलकाबाद किला, जो वैसे काफ़ी अब जर्जर अवस्था सी में भी है, लेकिन बड़ा सुंदर है ये भी। आप जाएंगे तो यहाँ घूमने के लिए, इतिहासकारों के लिए, अगर आप इतिहास में इंटरेस्ट रखते हैं तो बहुत ही सुंदर जगह है। लोग बहुत घूमने के लिए आते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक ने ये बनवाया था जब अपनी दिल्ली से देवनागरी वहाँ जा कर के अपना शिफ्ट करी थी अपनी राजधानी। नंबर दस, नंबर दस पर है गुरुद्वारा बंगला साहिब। यहाँ चौबीस घंटे लंगर चलता है और गुरु महाराज जी की कृपा, बहुत सुंदर जगह, देखने में अति सुंदर। ये मुख्य जगह थी दिल्ली में घूमने की, और आप जब भी आएँ तो मेरी इन जगहों को ज़रूर देख करके जाएं। आपका बहुत बहुत स्वागत है दिल्ली में। Thank you very much. हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।